हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा चैप्टर 21 करेंगे जिसका नाम है Busy at Work और इंटरनल ऑर्गन्स। ठीक है, ये मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा हिंदी में। और इस जो ये हमारा चैप्टर है इसको हम दो पार्ट में करेंगे। ठीक है, पहला पार्ट ये जो मैं आपको करा रहा हूँ और अगला पार्ट जो है इसका लिंक आपको कमेंट सेक्शन, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्लेलिस्ट दी है उस पर क्लिक करोगे, वहाँ से आपको पार्ट वन पार्ट टू दोनों मिल जाएगा। ओके, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे आगे के भी वीडियोस मिलते रहें। और इसी वीडियो का कमेंट सेक्शन, अगर वहाँ नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे पाँचवीं क्लास के। ठीक है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, Busy at Work. Busy मतलब क्या होता है, व्यस्त। वर्क मतलब काम, मतलब कि काम में व्यस्त कौन, और इंटरनल ऑर्गन। इंटरनल ऑर्गन मतलब क्या, हमारे अंदरूनी अंग, मतलब कि हमारे अंदरूनी, अंदरूनी अंग काम में व्यस्त। हमारे अंदरूनी, अंदरूनी अंग कौन से है, जैसे कि आप समझ लो हार्ट हो गया, हमारा लीवर हो गया, किडनी हो गई, ये सब हमारे इंटरनल ऑर्गन है। जो भी हमें हमारे शरीर के अंदर जो है ना, ये सब होते हैं इंटरनल ऑर्गन। ओके, तो अब देखो हम इसके बारे में पढ़ने वाले हैं कि वो कैसे बिजी है, क्या काम करते हैं हमारे बॉडी के अंदर, वो सब जानकारी हमें यहाँ पे मिलेगी। तो देखो क्या है यहाँ पे, can you recall. Can you recall मतलब, मतलब क्या कि क्या आप याद कर सकते हो। ये हम, क्या, ये क्या बोल रहे हैं आपको कि पिछला जो हमने पहले पढ़ा है उसके बारे में बोल रहे हैं, क्या आप याद कर सकते हो। देखो क्या बोल रहे हैं, तो देखो इसमें जो भी हमने पहले पढ़ा है ना उसके बेस पे हमें यहाँ पे कुछ एक्टिविटी दी गई है, पूरा करना है जो भी हमने पहले के चैप्टर में या पहले के स्टैंडर्ड में जो पढ़ा है। तो देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, take a large sheet of thick paper about the height of a child in the class. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि आपको एक मोटा सा पेपर लेना है, वो कितना लंबा रहना चाहिए, आपकी क्लास में कोई एक बच्चा जो है उसके हाइट जितना रहना चाहिए। यहाँ पे देखो, देखो अब देखो कितना लंबा पेपर है, ये एक कोई बच्चा उसके हाइट का है। ठीक है, तो इतना लंबा पेपर आपको लेना है। ओके, क्या करना है इसके बाद, put it on the wall as shown in the picture and secure it with tapes. क्या बोल रहे हैं, उसके बाद क्या करना है आपको, उसको क्या करना है, उसको वॉल पर लगाकर उस, अ, उसके बाद क्या करना है, उसको चिपका देना है टेप से। ठीक है, कुछ इस तरीके से देखो कैसे इसको दीवार पे लगा के देखो यहाँ पे टेप से चिपका दिए गए चारों साइड तक वो गिरे नहीं। ठीक है, आगे क्या है, ask one student to stand against it and another to draw the outline of the body. यहाँ पे क्या बोले कि आप किसी एक बच्चे को बोलो कि आपकी क्लास में जो भी आपका दोस्त हो या कोई दूसरा स्टूडेंट हो, उसको क्या बोलना है कि वो उसके सामने खड़ा हो जाए और उसके बाद क्या करना है आपको उसकी आउटलाइन, जैसे बच्चा खड़ा हो गया तो उसके आउटलाइन ऐसे बनाना है, जैसे देखो वो खड़ा है तो उसके सर के साइड से ऐसे, फिर उसके हाथ का, फिर पैर का, ऐसे आउटलाइन बना देना है। ठीक है, आगे क्या करना है अभी देखो, Now get other student to point out the right places on the following organs with the outline. तो देखो यहाँ पे अभी क्या बोल रहे हैं कि अभी एक किसी एक बच्चे को आप बोलो, एक स्टूडेंट को बोलो कि वो क्या करे। अभी यहाँ पे जो भी आपको बोला गया है उसको सही सही बताए कि वो अंग जो है वो हमारा ऑर्गन कहाँ पर है। ठीक है, पहले तो ब्रेन। अब देखो ब्रेन कहाँ पर है आप बताओ। हमारा दिमाग, ये जो शरीर की ड्राइंग है या आउटलाइन है, इसमें हमारा दिमाग कहाँ पर है? यहाँ पर रहता है ना हमारा दिमाग, ये है यहाँ पर। ठीक है, उसके बाद क्या बोल रहे हैं, हमारे लंग्स कहाँ हैं, मतलब हमारे जो फेफड़े हैं वो कहाँ रहते हैं, वो तो आपको पता है। ये वाले हिस्से में हमारे लंग्स रहते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे हमारे लंग्स रहते हैं। उसके बाद क्या बोल रहे हैं, हमारा हार्ट का है, हार्ट कहाँ रहता है, हमारे लेफ्ट साइड, मतलब यहाँ पे हमारा हार्ट रहेगा, ओके, यहाँ पे। ठीक है, उसके बाद क्या बोल रहे हैं, स्टमक, पेट कहाँ रहते हैं, आपको पता है पेट ये वाले हिस्से में रहते हैं। ठीक है, तो ऐसे आपको बताना है। अब देखो आगे क्या बोल रहे हैं, now recall the following details about each of the organs. अब क्या बोल रहे हैं कि अब जो यहाँ पे नीचे आपको दिया गया है ऑर्गन, जो भी दिया गया है ऑर्गन के बारे में, इनकी जो भी जानकारी, जो भी इंफॉर्मेशन अब आपको याद करनी है जो पहले आपने पढ़ा है। पहला क्या है देखो, in which cavity of the body is it situated. अब देखो क्या बोल रहे हैं कि ये भी, ये जो ब्रेन मतलब जो दिमाग है, लंग्स में जो फेफड़ा है, और हार्ट मतलब जो हमारा दिल है, स्टमक मतलब जो हमारा पेट है। अब पूछ रहे ये सब हमारे बॉडी के कौन सी कैविटी में है, थे, कौन सी कैविटी के अंदर है। तो देखो हमने कई अलग अलग कैविटी पढ़ा था ना हमने, आपको याद है कि नहीं? देखो आ, पहले देखो हम आ, जो हमारा ये ऊपर का है, ये क्या, इस कैविटी को हम क्या बोलते हैं, क्रैनिकल कैविटी। फिर देखो ये वाले पार्ट के, ये वाला जो पार्ट है इसको हम क्या बोलते हैं, थोरेसिक कैविटी। फिर देखो हमारे जो पेट के साइड के इसको क्या बोलते हैं, एब्डोमिनल कैविटी। तो देखो आपको यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि ये जो हमारे ब्रेन है, लंग्स है, हार्ट है, स्टमक है, कौन सी कैविटी में है, तो आप कैसे लिख सकते हो? तो इसमें देखो सबसे पहले आप क्या लिख सकते हो, पहले लिखो आप ब्रेन। ब्रेन के बारे में हम कैसे लिखेंगे, brain is situated in the cranial cavity. ठीक है, ये हो गया। फिर उसके बाद देखो हमारा दूसरा क्या है, लंग्स। तो लंग्स के बारे में आप क्या लिखोगे, लंग्स का आप लिखोगे lungs is situated in the thoracic cavity. ठीक है, lungs are situated in the thoracic cavity. फिर उसके बाद क्या है हमारा हार्ट, तो हार्ट भी सेम है, तो हार्ट का आप क्या लिखोगे, heart, heart is situated in, situated in the thoracic cavity. फिर उसके बाद क्या हमारा लास्ट में स्टोमक, स्टोमक का क्या लिखोगे, stomach is present in abdominal cavity. ठीक है, तो ये अलग अलग आप लिख सकते हो इस तरीके से, कौन सी कैविटी में कौन सा हमारा ऑर्गन है। उसके बाद देखो सेकंड क्या बोला, व्हाट इज इट्स फंक्शन. हम देखो फंक्शन सबके पूछ रहे हैं कि हमारा ब्रेन क्या करता है, लंग्स क्या करता है, हार्ट क्या करता है, स्टमक। तो देखो आपको मालूम है ब्रेन क्या करते हैं, जो ब्रेन हमारा है वो क्या करते हैं, वो हमारे जो भी है इंफॉर्मेशन या जो भी काम करते हैं वो सब कंट्रोल करते हैं। तो आप कैसे लिख सकते हो, brain controls all the movement of the body. ठीक है, और अगर आगे आपको लिखने लिख सकते हो, we becomes aware of emotions due to brain. मतलब कि जो ब्रेन है वो हमारे सारे काम को कंट्रोल करता है, और कोई भी इमोशन हो, कोई भी भाव होता है हमारे जो मन में आता है, वो सब ब्रेन कंट्रोल करता है। तो यहाँ पे देखो आप लंग्स का क्या लिख सकते हो? लंग्स का आप लिख सकते हो कि lungs help to supply air that we breathe into the entire body. मतलब कि लंग्स जो रहते हैं वो जो हम सांस लेते हैं हवा अंदर, वो हमारे पूरे बॉडी में सप्लाई करते हैं। और हार्ट का आप कैसे लिखोगे? हार्ट का आप लिखोगे heart pump blood to the other body parts. मतलब कि जो हमारा हार्ट है वो जो खून रहता है उसको हमारे बाकी के बॉडी के हिस्से में भेजता है, ठीक है। अब स्टमक, स्टमक का क्या रहेगा? स्टमक का आप लिख सकते हो कि फूड, अब लिखोगे कि food is stored for some time here and is churned and partially digested. मतलब कि जो स्टमक है उसमें क्या होता है, हमारा खाना जाके स्टोर होता है और कुछ समय बाद उसमें डाइजेस्ट होता है, ठीक है, ये आप लिख सकते हो। ओके, उसके बाद देखो थर्ड में आपको क्या बोले, which are the bones that protect it. अब देखो क्या बोल रहे कि अब कौन कौन सी हड्डियाँ हैं जो हमारे दिमाग को, हमारे फेफड़ों को, हमारे दिल को और हमारे पेट को बचाती है, प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। तो क्या रहेगा, सबसे पहले आप लिखोगे ब्रेन। अब देखो ब्रेन को कौन प्रोटेक्ट करता है, आप क्या लिखोगे, स्कल प्रोटेक्ट्स दी ब्रेन। मतलब कि जो हमारी खोपड़ी है वो हमारे ब्रेन को प्रोटेक्ट करती है, बचाती है, ठीक है। अब लंग्स और हार्ट, अब लंग्स और हार्ट को कौन प्रोटेक्ट करता है, तो आप कैसे लिखोगे, आप लिखोगे lungs and heart are protected by the rib cage, ठीक है। उसके बाद ला, लास्ट में आप स्टमक के क्या लिखोगे, स्टमक का आप लिखोगे, आप इसमें लिखोगे कि strong muscular wall protects the stomach, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। अब आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है, यहाँ पे आपको बोले can you can you tell, मतलब क्या आप बता सकते हो क्या। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं आपको, what bodily needs और sensations do you become aware of even though you are reading a book. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि कौन सी ऐसी बॉडी की नीड जो ज़रूरत है, या तो कौन से ऐसे हमारे बॉडी में फंक्शन काम होते हैं जो कि हम बुक पढ़ते टाइम भी हमें ऐसा लगता है कि हाँ हमारे बॉडी में काम हो रहा है। तो अब देखो इसमें क्या लिखोगे आप आंसर में, we become aware of breathing and palpitation of the heart that are going on. मतलब कि जब हम बुक पढ़ते हैं तो हमें क्या महसूस होता है कि हम तो सांस तो लेते ही हैं, सांस तो हमारी रुकती नहीं है, और जो हमारी दिल की धड़कन है वो भी चलती रहती है, वो भी हमें महसूस होती है। और क्या, sometimes some weird sound from our stomach are audible. और क्या होता है, कभी कभी हमारे पेट से कुछ अजीब आवाज़ें भी हमें सुनाई देती है, गुड़गुड़ वाली आवाज़, ठीक है। आगे क्या है, this indicates that some digestive activity is taking place in the body. और इससे हमें क्या पता पता चलता है कि हमारे पेट में कुछ तो डाइजेस्टिव एक्टिविटी चल रही है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं जो अगर हम नहीं भी करते हैं तो भी हमारे बॉडी में चलती रहती है, अगर हम चुपचाप भी बैठे रहेंगे तो भी, ठीक है। आगे क्या है, process like respiration, digestion go on inside the body continuously with the help of certain organs. देखो क्या बोल रहे हैं कि कुछ प्रोसेस जैसे कि रेस्पिरेशन मतलब सांस लेना, डाइजेशन मतलब कि खाना का पचना, ये सारी चीज़ें जो है कंटिन्यूसली मतलब लगातार हमारे बॉडी के अंदर होती रहती है कुछ ऑर्गन की मदद से। Let us learn something about this process and the organs that carry them out. क्या बोल रहे हैं कि चलो हम इन कुछ ऑर्गन के बारे में पढ़ते हैं और जो प्रोसेस है इनके बारे में पढ़ते हैं, जो भी हमारे ऑर्गन ये सारे प्रोसेस कर रहे हैं उनके बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्या है देखो आगे, ट्राई दिस, आपको ट्राई करने वाला है। देखो भी यहाँ पे क्या बोला है, use a watch to count how many times you breathe in one minute when you are sitting comfortably. क्या बोला है, देखो एक वॉच का यूज़ करते हुए आप ये गिनो कि आप एक मिनट के अंदर कितनी बार ब्रीथ मतलब कितनी बार सांस लेते हो, ठीक है, जब आप आराम से बैठे हो, कंफर्टेबली मतलब आराम से बैठे हो। तो आपको क्या करना है, आपको एक वॉच लेना है और आराम से बैठो और देखो आप कितनी बार एक मिनट में सांस लेते हो, ठीक है। आगे ये from this, from this work out approximately how many times you breathe in an hour. और क्या बोल रहे हैं देखो कि इसके बाद जब आप पता लगा लोगे कि एक मिनट में आप कितनी बार सांस लेते हो, उसको ही कैलकुलेट करके आपको पता लगाना है कि आप एक घंटे में अप्रोक्सीमेटली मतलब लगभग कितनी बार सांस लेते हो, ठीक है। तो देखो अगर समझ लो आप एक मिनट में कितनी बार सांस ले लोगे, समझ लो एक मिनट में सिक्सटी सेकंड होते हैं, फॉर एग्जांपल मैं एग्जांपल ले रहा हूँ, आप एक मिनट में सिक्सटी बार सांस ले लिए समझ लो, ठीक है। तो अब एक घंटे में आप कितने लोगे तो इंटू सिक्सटी कर देना है। अगर समझ लो आप, आप एक मिनट में थर्टी बार ले रहे हो तो इंटू सिक्सटी करना है, या अगर फोर्टी बार सांस ले रहे हो इंटू सिक्सटी करना है। तो जितने इंटू सिक्सटी करोगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा आप एक घंटे में कितनी बार सांस लोगे, ठीक है। तो ऐसे आपको करना है। अब देखो यहाँ पे नाउ यहाँ पे आगे क्या दिया गया, रेस्पिरेशन, ठीक है। तो रेस्पिरेशन मतलब क्या होता है, सांस लेना। तो देखो रेस्पिरेशन के बारे में हम पढ़ेंगे क्या, we need air water and food to live. क्या बोल रहे हैं कि हमें हवा, पानी और खाने की ज़रूरत है जीने के लिए, ठीक है। It is necessary for the body to get a continuously supply of oxygen. क्या बोल रहे हैं, और हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़रूरी है कि उसे लगातार ऑक्सीजन मिलता रहे। We get this oxygen from the air through breathing. और क्या बोल रहे हैं कि हमें ये जो ऑक्सीजन मिलता है किससे, हवा से, जब हम सांस लेते हैं, ठीक है। That is why we breathe continuously. और क्या बोल रहे हैं, इसलिए हम लगातार सांस लेते रहते हैं, ठीक है। In our body there are organs that carry out the work of respiration. क्या बोले कि हमारे शरीर के अंदर कुछ ऐसे ऑर्गन मतलब कुछ ऐसे अंग है जो ये रेस्पिरेशन का काम मतलब हमारे जो सांस लेने का काम करते हैं, ठीक है। Read their names in the diagram on the next page and also their description. और क्या बोल रहे हैं अभी देखो, उनके नाम अगले पेज पे जो डायग्राम दिया गया उसमें दिया है और उनका डिस्क्रिप्शन मतलब उनके बारे में और भी ज़्यादा अच्छे से जानकारी दी गई है। तो देखो अगले पेज पे जब आप आओगे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको देखो एकदम क्लियरली बताया गया हमें सांस लेने में हमारे कौन से बॉडी के पार्ट्स, बॉडी के ऑर्गन मदद करते हैं। सबसे पहले देखो नोज़, नाक से हम सांस लेते हैं। फिर देखो ये ट्रेचिया है, विंड पाइप है, ये वाली पाइप से हमारे जो सांस लेते हैं, जो हवा रहती है इससे अंदर जाती है। फिर जाके किसमें आती है, हमारी ये जो हवा है वो लंग्स के अंदर आती है। फिर लंग्स से बाकी बॉडी में सप्लाई होती है, ठीक है। अब देखो उसके बारे में एकदम अच्छे से डिटेल में हमें नीचे दिया गया है, ठीक है। यहाँ पे देखो आप लिखा है रेस्पिरेटरी सिस्टम, मतलब कि हमारा सांस लेने का सिस्टम, ठीक है।
तो चलो देखते हैं हमें क्या क्या दिए गए हैं। यहाँ पे देखो क्या है आपको, the diagram above shows our respiratory organs. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जो ये डायग्राम अबव मतलब जो ऊपर दिया गया है ये हमारा रेस्पिरेटरी ऑर्गन के बारे में बता रहा है, मतलब जिससे हम सांस लेते हैं वो ऑर्गन, वो अंग हमारे यहाँ पे दिखा रहे हैं, ठीक है। आगे क्या, when we inhale the air from outside goes into the trachea and through its branches into the lungs. देखो यहाँ पे क्या बोले, जब हम इनहेल मतलब जब हम सांस अंदर लेते हैं, इनहेल मतलब सांस को अंदर लेना, हवा को अंदर लेना, ठीक है। जब हम हवा को अंदर लेते हैं सांस के द्वारा तो क्या होता है, बाहर की जो हवा है वो जाती है ट्रेचिया में। ट्रेचिया क्या है, जो हमारी विंड पाइप है, ये सांस वाली जो नली है, हवा वाली नली। तो बोले जब हम यहाँ से सांस को अंदर लेते हैं तो हवा यहाँ से होते हुए हमारी ये ट्रेचिया वाली पाइप में आती है। उसके बाद क्या होता है, उसके बाद थ्रू इट्स ब्रांचेस, वो उसके ब्रांचेस से हमारे लंग्स के अंदर जाती है। ब्रांचेस कैसे, देखो ये एक पाइप आई है तो इसमें से देखो दो पाइप ऐसे निकली है ना, एक ये वाले लंग्स में आ रही है, एक ये वाले लंग्स में, तो ये है ब्रांचेस। तो इसके द्वारा हमारे एक ये लंग्स में हवा जाती है और ये एक, एक ये वाले लंग्स में। अब आगे क्या है, in the lungs these branches divide further into smaller and smaller branches. क्या बोल रहे हैं, फिर क्या होता है, लंग्स में जाकर हमारे फेफड़े में जाकर जो ब्रांचेस है, ये जो दो ब्रांचेस निकली है ना, ये और भी छोटे-छोटे कई ब्रांचेस में जाकर डिवाइड होते हैं। जैसे, जैसे देखो ये एक सिंगल पाइप आई थी, इसमें से दो ऐसी छोटी-छोटी पाइप निकली है, उसके बाद देखो इसके अंदर जाके कितनी सारी छोटी-छोटी पाइप बन गई है। तो वही बोल रहे हैं कि ये और भी बहुत सारे छोटे-छोटे ब्रांचेस बन जाते हैं। ओके, अभी देखो आगे यहाँ पे क्या बोल रहे हैं आपको, at the end of the last branches there are air sacs और एल्वियोलाई। क्या बोले देखो आपको कि जो छोटे-छोटे ब्रांच होते हैं ना, उसके बाद ये जो ब्रांच जहाँ पर ख़त्म होती है वहाँ पे छोटे-छोटे एयर सैक्स रहते हैं जिसको एल्वियोलाई बोलते हैं, ठीक है। देखो ये आपको अगर मैं आपको पिक्चर में दिखाऊंगा ज़्यादा बेटर आपको समझेगा, ठीक है। यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर आप देख पा रहे हो, देखो ये आपको यहाँ पे देखो जो ये देखो ब्रांचेस है छोटे-छोटे, ठीक है। यहाँ पे देखो ये हमारा एक विंड पाइप आई है, इसमें से दो डिवाइड हुए, उसके बाद देखो वो विंड पाइप कितने सारे ब्रांचेस में जाके डिवाइड हुई है। उसके बाद जो ब्रांच जहाँ पर ख़त्म होती है ऐसे हुई, फिर डिवाइड हुई, फिर ऐसे करके करके छोटे देखो यहाँ पे ख़त्म हो रही है। तो जहाँ पे ख़त्म होती है वहाँ पे एल्वियोलाई रहती है, देखो इसको बोलते हैं, इस तरीके का रहता है, इसको एल्वियोलाई बोलते हैं, जहाँ पे हमारी, हमारे जो विंड पाइप के जो ब्रांचेस है वो ख़त्म होती है वो, ठीक है, इसको हम बोलते हैं एल्वियोलाई। अब आगे क्या है देखो आपको, Between the thoracic cavity and the abdominal cavity, there is an organ like a flexible sheet. It is called diaphragm. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि थोरेसिक कैविटी कौन सा है, देखो ये ऊपर वाला हिस्सा थोरेसिक कैविटी होता है, और एब्डोमिनल कैविटी, एब्डोमिनल कैविटी मतलब क्या, हमारे पेट का हिस्सा, थोरेसिक कैविटी मतलब हमारे जो छाती का हिस्सा है वो। तो बोले ये जो हमारा थोरेसिक कैविटी है मतलब जो हमारा छाती का हिस्सा है, और जो एब्डोमिनल कैविटी जो हमारा पेट का हिस्सा है, इसके बीच में एक फ्लेक्सिबल शीट मतलब एक लचीली कोई शीट जैसी रहती है, उसको क्या बोलते हैं, डायफ्राम। ये हमारा बॉडी का एक हिस्सा है, तो ये हमारे छाती और पेट के हिस्से के बीच में रहता है जिसको हम डायफ्राम बोलते हैं। अब देखो डायफ्राम का क्या काम होता है, क्या यूज होता है, देखते हैं आगे। देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, The diaphragm and its movement. अब देखो डायफ्राम और उसका मूवमेंट वो कैसे काम करता है। देखो क्या बोले, when the diaphragm moves downward we breathe in and incoming air fills the alveoli in the lungs. क्या बोल रहे हैं कि जब डायफ्राम है ये जब नीचे, देखो क्या बोल रहे हैं, ये जब नीचे जाता है तो हम, हम सांस लेते हैं और ये हवा आके हमारे लंग्स में भर जाती है, एल्वियोलाई में भर जाती है। एल्वियोलाई मतलब देखो ये छोटे छोटे है ना, इसमें हवा आके भर जाती है वो टाइम पे। ओके, आगे क्या है, When the diaphragm moves upward air in the lungs is pushed out. और अब क्या बोल रहे हैं कि जब हमारा जो ये डायफ्राम है, ये वाला जो हमारा बॉडी का हिस्सा है, जब ये ऊपर की तरफ जाता है तब क्या होता है, जो हवा है वो हमारे बॉडी के बाहर ढकेल दी जाती है। ठीक है, देखो हम सांस अंदर लेते हो तो ये जाके हमारे एल्वियोलाई में भर गई और हमारा डायफ्राम क्या हुआ है, वो नीचे चला गया। ठीक है, जब हमने सांस अंदर लिया, अब देखो सांस छोड़ते हैं, ऐसे हमने सांस छोड़ा, मतलब क्या हुआ कि हमारा जो डायफ्राम है वो ऊपर की तरफ आया और जो भी हवा थी हमारे एल्वियोलाई सबके अंदर वो अब बाहर निकल गई है। ठीक है, अब आगे देखते हैं, आगे क्या आपको देखो यहाँ पे एक्सचेंज ऑफ गैसेस। अब देखो हमारे बॉडी में जो गैसेस है वो कैसे एक्सचेंज होती है, जो हवा ये सब है, देखते हैं क्या है, क्या बोले देखो यहाँ पे, When the outside air reaches the alveoli, the oxygen in it passes into the thin blood vessel around the alveoli. क्या बोल रहे हैं यहाँ पे देखो कि जब भी बाहर की हवा हमारे एल्वियोलाई में पहुंचती है, मतलब जो छोटे-छोटे जो नहीं गोल गोल दिखाया था मैंने आपको, उसमें जब पहुंचती है तो क्या होता है, उसके उसमें जो ऑक्सीजन रहता है, वो हवा जो हमारे बॉडी के अंदर रहती है, जो उसमें ऑक्सीजन रहता है वो हमारे जो एल्वियोलाई के आजू-बाजू खून रहता है ना, उसमें वो पास होता है। ठीक है, जो ब्लड वेसल रहते हैं उसमें पास होती है। ब्लड वेसल क्या होता है देखो आपको मैं बताता हूँ, रुको। ब्लड वेसल देखो ये होते हैं ब्लड वेसल, ये दिख रहा है आपको छोटे-छोटे गोल गोल, इसको हम बोलते हैं ब्लड वेसल। ओके, ये होते हैं हमारे ब्लड वेसल। हम देखो आगे क्या बोल रहे हैं आपको, यहाँ तक हमारा हो गया है। With the blood it is carried to all parts of the body. और क्या बोले, उसके बाद जब ब्लड वेसल में जाती है ये ऑक्सीजन जब जाता है तो उसे जो हमारा ब्लड है वो पूरे बॉडी में सप्लाई कर देता है, क्योंकि ब्लड हमारे पूरे बॉडी में बहता है। तो देखो जब हम सांस लेते हैं तो एल्वियोलाई में जब हमारा आ, जो भी ये प्रेजेंट रहता है खून, तो वो क्या करता है, ऑक्सीजन वो हवा से ले लेता है और उसके बाद वही खून लेके जाता है, उस ऑक्सीजन को पूरी बॉडी में सप्लाई कर देता है। ठीक है, अब आगे क्या है, at the same time the carbon dioxide that is brought by the blood from all parts of the body enters the air in the alveoli. देखो अब क्या बोल रहे हैं कि देखो अभी जब हमारा जो ब्लड वे-, ब्लड वेसल है वो क्या करता है, ऑक्सीजन लेके पूरी बॉडी में जाता है। ठीक है, लेकिन अगर गलती से कोई उसमें कार्बन डाइऑक्साइड चली गई है, ये हवा हमारे शरीर के लिए अच्छी नहीं है, तो क्या करता है, अगर गलती से वो चली गई तो वापस आते समय क्या करता है, वो हवा को लेके आता है कार्बन डाइऑक्साइड को, और जब एल्वियोलाई से वो ऑक्सीजन लेता है तो कार्बन डाइऑक्साइड एल्वियोलाई को दे भी देता है। ठीक है, तब क्या होता है, when we exhale the carbon dioxide is also given out with the air. और क्या बोला है कि जब हम सांस एक्सहेल मतलब क्या? सांस बाहर छोड़ना। तो क्या बोले, जब हम बाहर सांस छोड़ते हैं तो जो कार्बन डाइऑक्साइड हमारी एल्वियोलाई में रहती है वो हमारे सांस के साथ बाहर निकल जाती है, ठीक है। अब आगे क्या देखो यहाँ पे, in this way we exchange, uh, the in this way an exchange of oxygen and carbon dioxide gases takes place in the alveoli. क्या बोले, इस तरीके से जो हमारे शरीर के अंदर ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड हमारे शरीर के अंदर इन गैसेस का एक्सचेंज होता है, मतलब ये गैसेस इस तरीके से हमारे बॉडी के अंदर आती है अंदर और बाहर जाती है, ठीक है। आई होप आप समझ गए होंगे। चलो आगे बढ़ते हैं अभी। अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, डू यू नो, मतलब क्या आप जानते हो क्या। देखो, dust and smoke particles may be present in the air in the atmosphere. क्या बोल रहे हैं कि जब हम देखो जो हवा रहती है बाहर, जो हवा है एटमॉस्फेयर में, उसमें क्या होता है, स्मोक मतलब कि धुआँ, स्मोक, स्मोक पार्टिकल, और क्या डस्ट, डस्ट मतलब क्या धूल मिट्टी। बोले कि हवा में तो ये सब मौजूद, ये सब मौजूद रहते हैं, ये सब प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है, ये हमें पता है। आगे क्या, there may even be a disease producing micro organism. और क्या बोले कि हो सकता है हवा में कुछ ऐसे, अ, माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब छोटे छोटे जीव हो जो बीमारी फैलाते हो, they are harmful for the body. और क्या बोले कि ये जो जीव है ये हमारे शरीर के लिए बहुत नुकसानदेह रहते हैं, ठीक है। बाकी क्या देखो, the inner lining of the respiratory organs has fine hair like structure called cilia. देखो क्या बोल रहे हैं आपको यहाँ पे कि जो हमारा रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स होते हैं, जो हमारे, अ, मतलब कि जिससे हम सांस लेते हैं, ये सारे जो अंग होते हैं, इसमें एक छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब बाल जैसे कुछ तो रहता है जिसको हम सिलिया बोलते हैं, ठीक है। और क्या बोले, on this inner lining there is also a layer of sticky substance called mucus. और क्या बोल रहे हैं कि उसमें एक स्टिकी लेयर मतलब कि एक, एक चिपचिपी लेयर भी रहती है जिसको हम म्यूकस बोलते हैं, ठीक है। The dust and smoke particles stick to this substance. और क्या बोल रहे हैं कि अगर गलती से हमारे बॉडी के अंदर कोई डस्ट, ठीक है, कोई समझ लो धूल मिट्टी या तो स्मोक, धुआँ, ये सब अगर हमारी बॉडी के अंदर जा रहा है सांस के द्वारा, तो इसमें जाकर चिपक जाता है, ठीक है। Thus the harmful substances in the air can not reach the lungs. और क्या बोल रहे हैं, इस कारण जो हार्मफुल जो भी सब्सटेंस रहते हैं, जो भी चीज़ें रहती है, वो हमारे लंग्स में नहीं पहुँच पाती है, हमारे फेफड़ों में नहीं पहुँच पाती है, ठीक है। ओके, चलो आगे भी देखते हैं क्या है यहाँ पे। अब बोले आपको ट्राई दिस, या ट्राई करने बोला है। क्या है देखो, count how many times you breathe in in one minute just after you have run a hundred metres. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि आप काउंट करो कि आप एक मिनट में कितनी सांस ले पाते हो, लेकिन कब काउंट करना है आपको, जब आप सौ मीटर दौड़ कर आए हो, मतलब कि एक लंबी दौड़ लगा कर आए हो तब, ठीक है। चलो अभी आगे देखते हैं, get someone else to count how many times you breathe in one minute while you are sleep. अब क्या बोले कि किसी और को आप बोलो कि वो काउंट करे, वो गिने कि आप सोते समय एक मिनट में कितनी बार सांस लेते हो, ठीक है।
What is the difference in the two counts. अब क्या बोले कि इन दोनों में क्या डिफरेंस, क्या अंतर आ रहा है। तो देखो आपको मालूम है जब आप दौड़ के आओगे तो आप जल्दी जल्दी सांस लोगे क्योंकि आपकी सांस फूलने लगती है, ओके। लेकिन आप जब आप सोओगे तो आप आराम से सांस लोगे, कम सांस लोगे क्योंकि आप, आपका शरीर एकदम आराम में रहता है, ठीक है। तो ये फ़र्क आपको दिखेगा, ओके। चलो अभी आगे देखते हैं, अभी अगले पेज पे आते हैं। यहाँ पे क्या है, द इफेक्ट ऑफ स्मोकिंग। देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, स्मोकिंग मतलब कि स्मोकिंग में आप क्या बोलते हो, सिगरेट पीना, ठीक है। सिगरेट जो लोग पीते हैं या तो आप बोल सकते हो कि धुआं ये सब अंदर जाना, उसको भी बोल सकते हो, ठीक है। तो इसका इफेक्ट क्या होता है, इसका असर क्या होता है हमारे शरीर पे, उसके बारे में बताया है। क्या है देखो यहाँ पे, if one keeps smoking over a long period of time the toxic substances in the smoke collect in the respiratory tract. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जब अगर कोई लंबे समय तक स्मोक करता रहे, मतलब सिगरेट पीता रहे, ठीक है, तो क्या होता है, जो टॉक्सिक सब्सटेंस, जो सिगरेट के अंदर जो खतरनाक सब्सटेंस, जो खतरनाक उसके अंदर जो छोटे छोटे आप बोल सकते हो केमिकल ये सब जो सब भी रहते हैं, वो क्या होता है, वो और स्मोक और धुआं जो रहता है वो जाकर हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, मतलब कि जो हमारी सांस की नली है, फेफड़े है, ये सब में जाकर जमा हो जाता है, ठीक है। आगे क्या बोल रहे हैं, as a result the air that enters the lungs is not sufficiently purified and the impurities in the air begin to accumulate in the lungs. क्या बोल रहे हैं, इस कारण क्या होता है, देखो अब जो सिगरेट पी रहा है तो खतरनाक सब्सटेंस सब जाके अंदर जमा हो गया, तो इसका ऐसा रिजल्ट, इसके कारण क्या होता है, जो भी एयर, जो हवा हमारे लंग्स के अंदर जाती है वो अच्छे से प्योरीफाई नहीं हो पाती है, ठीक है। और क्या होता है, जो इम्प्योरिटीज़ रहती है किसके अंदर, जो हवा के अंदर इम्प्योरिटीज़ रहती है वो भी हमारे लंग्स के अंदर जाने लगती है। तो देखो जो हमारे म्यूकस है, सिलिया है, ये सब एकदम ख़राब हो जाती हैं, तो इसके कारण क्या होता है, हवा प्योरीफाई नहीं होती है, तो ख़राब हवा हमारे लंग्स के अंदर जाने लगती है, ठीक है। अब आगे क्या है, as a result the efficiency of lungs is reduced. और क्या बोले, इससे क्या होता है, जो हमारा लंग है, जो हमारा फेफड़ा है वो ख़राब हो जाता है, मतलब अच्छे से काम नहीं कर पाता है, उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। The likelihood of getting disease of the lung increases. और क्या बोल रहे हैं कि जो लंग मतलब फेफड़ों की बीमारी, डिजीज़ मतलब बीमारी होने का खतरा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है। लंग्स की कोई भी बीमारी हो सकती है, ओके। देख, देखते हैं ना लंग कैंसर, ये सब जो सिगरेट पीते हैं, स्मोक करते हैं लोग को बहुत जल्दी होता है, इसी कारण होता है क्योंकि उनके फिर हवा जो है प्यूरिफाई नहीं हो पाती है, और जो सिगरेट में जो केमिकल सब्सटेंस रहते हैं, जो भी धुआँ रहता है जाके लंग्स में जमा होता है, तो इनको जल्दी कैंसर ये सब हो जाता है, ठीक है। अब आगे क्या है देखो, अब यहाँ पे क्या है, the solid particles in the tobacco smoke from the cigarette और बीड़ी form a sticky layer inside the alveoli. देखो क्या बोलना है अभी आपको, कि जो सॉलिड पार्टिकल्स जो रहते हैं, अब देखो किसमें जो टो, टो, टोबैको स्मोक रहता है, या तो सिगरेट या तो बीड़ी, मतलब कि जो भी टोबैको का स्मोक करता है या तो सिगरेट तो बीड़ी, इसमें एक ना सॉलिड पार्टिकल रहता है जो हमारे किसके अंदर, हमारे लंग्स के अंदर जाता है। उसके बाद वो लंग्स के अंदर जाने के बाद एल्वियोलाई पे जाके चिपक जाता है। एल्वियोलाई क्या हम, मैंने आपको दिखाया गोल गोल जो हमारे लंग्स के अंदर रहता है, जहाँ से ऑक्सीजन हमारे ब्लड के अंदर जाता है, तो उस पर जाके ये चिपक जाता है। तो क्या होता है, this reduces the amount of oxygen supply to the body. इससे क्या होता है, अब वहीं से ऑक्सीजन हमारे बॉडी के अंदर जाता है, लेकिन वहीं पर जाके ये सिगरेट और बीड़ी के जो भी खतरनाक केमिकल्स हैं, ये सब जाके पार्टिकल्स जो हैं जाके चिपक जाएंगे, तो ऑक्सीजन कैसे जाएगा, नहीं जा पाएगा, ठीक है। अब जहाँ जहाँ से उसे जगह मिलेगी वहीं से जा पाएगा, मतलब अच्छे से नहीं जा पाएगा। तो क्या यहाँ पे वही बोल रहे हैं कि इससे क्या होता है, हमारा जो ऑक्सीजन जो ब्लड में सप्लाई होता है, जो हमारा ऑक्सीजन जो हमारे खून के अंदर जाता है, उसकी मात्रा बहुत कम हो जाती है। In addition some toxic substances in the tobacco also enters the alveoli. और क्या बोल रहे हैं, सिर्फ यही नहीं, इसके साथ क्या होता है, जो बीड़ी सिगरेट के जो भी केमिकल्स ये सब रहते हैं वो एल्वियोलाई पे जाके रहते हैं, ठीक है। तो एल्वियोलाई के थ्रू क्या होता है, वो हमारे बॉडी के अंदर चले जाते हैं, मतलब खून के साथ हमारे बॉडी में वो सप्लाई हो जाते हैं ऑक्सीजन की जगह, ठीक है। तो ये देखो, ये तो बहुत खतरनाक है। आगे देखते हैं और क्या होता है। This ill effect lead to disease of respiratory organs including life threatening diseases like lung cancer. देखो ये कहाँ क्या क्या बोले यहाँ पे कि इस ये जो ये जो है ये बहुत ही बुरा असर हमारे बॉडी के ऊपर होता है, और इससे क्या होता है, बहुत ही खतरनाक लाइफ थ्रेटनिंग, मतलब कि जानलेवा डिजीज़, मतलब बीमारी हो सकती है इससे, ठीक है। जैसे कि लंग कैंसर, मैंने आपको बताया था ना कि ऐसे लंग कैंसर भी इस इसकी वजह से हो सकता है, तो वही यहाँ पे आपको बोला है, ठीक है। अब आगे देखो क्या आपको पैसिव स्मोकिंग, पैसिव स्मोकिंग मतलब क्या होता है, देखो पैसिव स्मोकिंग मतलब कि जो लोग अब कोई समझ लो सिगरेट पी रहा है, उसके आजू बाजू खड़े हो तो धुआं भी उनके अंदर जाता है। आप समझ लो फॉर एग्जांपल आपके घर पे कोई सिगरेट पी रहा है तो आप बाजू में बैठे हो तो वो तो सिगरेट पी रहे हैं, लेकिन थोड़ा बहुत धुआं आपके अंदर भी जा रहा है, तो ये हो जाता है पैसिव स्मोकिंग, मतलब आप सिगरेट नहीं पी रहे हो लेकिन फिर भी धुआं आपके अंदर जा रहा है, ठीक है। तो देखो क्या बोल रहे हैं, if there are people around us who smoke then we may have to face the consequences of smoking even if you if we do not smoke ourselves. देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि अगर हमारे आजू बाजू जो लोग रहते हैं, पीपल मतलब लोग, अराउंड अस मतलब हमारे आजू बाजू, जो हमारे आजू बाजू लोग रहते हैं, अगर वो स्मोक करते हैं, अगर वो सिगरेट पीते हैं, तो हमें भी उसका परिणाम, हमें भी आ, कुछ आ, उसके नुकसान भरने पड़ते हैं, ठीक है। हमें भी उसका कुछ नुकसान होगा, भले से हम स्मोक नहीं करते हो, भले से हम खुद स्मोक नहीं करते हो, लेकिन अगर हमारे आजू बाजू कोई स्मोक करता है, सिगरेट पीता है, तो भी हमें उसका परिणाम, उसका भुगतान करना पड़ेगा, ठीक है। क्या रहता है, that is why there is now a ban on smoking in public places. क्या बोल रहे हैं, इस कारण क्या होता है, अब स्मोकिंग जो है पब्लिक प्लेसेस में बैंड है, ठीक है। कोई भी पब्लिक प्लेस में स्मोक नहीं कर सकते, सिगरेट नहीं पी सकते, ओके। अब देखो आगे क्या है आपको यहाँ पे, अ न्यू वर्ड, एक नया शब्द क्या है देखो, ग्लैंड। ग्लैंड मतलब क्या होता है? An organ that secretes a certain substance. देखो ग्लैंड क्या बोलते हैं कि एक ऐसा ऑर्गन, एक ऐसा अंग जिसमें से कुछ सब्सटेंस निकलता हो, कोई चीज़ निकलती हो, ठीक है, ओके। सिक्रेट्स मतलब क्या है? निकालना। देखो आगे क्या आपको डाइजेशन। डाइजेशन मतलब क्या, जो हमारे बॉडी के अंदर खाना पचता है ना, पचाना आप बोल सकते हो, खाने को पचाना, ठीक है। कैसे है देखो, let us know, uh, let us now learn something about the alimentary canal, the digestive organs and their functions. अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि चलो हम कुछ सीखते हैं अपने एलिमेंट्री कैनल के बारे में, डाइजेस्टिव ऑर्गन के बारे में और उनके क्या काम होते हैं वो। तो देखो एलिमेंट्री कैनल क्या होता है, डाइजेस्टिव ऑर्गन क्या होता है, इनका काम क्या होता है, सब हम आगे पढ़ेंगे, ठीक है। धीरे धीरे सब देखते हैं। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, अब यहाँ पे देखोगे तो सबसे पहले आपको है द एलिमेंट्री कैनल। ये क्या होता है देखते हैं। The food we eat is digested in our body. अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, जो खाना हम खाते हैं वो डाइजेस्ट होता है, मतलब वो पचता है हमारे बॉडी के अंदर, ये तो पता है। That is substances that can mix with the blood are formed from the food. तो और देखो क्या बोले यहाँ पे कि जो सब्सटेंस है हमारे खून के अंदर जाके मिलता है, मिक्स होता है, वो भी किससे बनता है, खाने से बनता है, ठीक है। This process takes place in different parts of a long and flexible tube inside our body. ये क्या बोल रहे हैं कि ये जो अलग-अलग ये जो फंक्शन होता है कि कैसे खाना, अ, ऐसे सब्सटेंस बनता है जो खून के अंदर जाके मिलेगा, ये होता है हमारे एक लंबे फ्लेक्सिबल ट्यूब, मतलब लंबे लचीले पाइप के अंदर, जिसका नाम क्या है, this tube is called alimentary canal. ये है एलिमेंट्री कैनल। अब आगे देखो क्या है, the upper end of this tube is the mouth and the lower end of, uh, lower end is called the anus. देखो क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि ये जो हमारा एलिमेंट्री कैनल है, इसका जो ऊपरी हिस्सा है उसको हम क्या बोलते हैं, मुंह। ये एलिमेंट्री कैनल जो ये पाइप है इसका ऊपरी हिस्सा हमारा मुंह होता है, और उसका जो एकदम नीचे का हिस्सा है वो क्या होता है, एनस। एनस मतलब क्या है, देखो जहाँ से, अ, जहाँ से पॉटी करते हैं ना, ठीक है, पॉटी करते हैं, अ, वो होता है हमारा उस एलिमेंट्री कैनल का आखिरी हिस्सा नीचे, ठीक है। पहला हिस्सा स्टार्टिंग का हिस्सा हमारा मुंह है जहाँ से खाना अंदर जाता है, और आखिरी हिस्सा है एनस जहाँ से हम पॉटी करते हैं, ओके। अब देखो आगे क्या है, अब देखो आगे, यहाँ पे क्या है, even if there is a continuous tube going from the mouth to the anus, the shape of this tube is not the same in all its parts. देखो बोले कि भले से जो ये पाइप है ये लगातार हम, हमारे मुंह से लेके एनस तक जाता है, ठीक है, यहाँ तक जाता है, मतलब मुंह से लेके यहाँ से मुंह से हमारे लेके ये हमारे मुंह से लेके हमारे एनस तक जाता है, मतलब जहाँ से हम पॉटी करते हैं वहाँ तक जाता है, लेकिन इसका जो आकार है हमारे शरीर के अलग अलग पार्ट में अलग अलग हिस्से में इसका आकार अलग अलग होता है। ये एक ही साइज़ का पूरे शरीर में नहीं रहता है, ठीक है? तो देखो यहाँ पे, अब आगे देखते हैं। देखो आप देख लो, ये हमारे बॉडी का डायग्राम है, डाइजेस्टिव सिस्टम का। यहाँ से खाना खाते हैं, फिर यहाँ पे जाकर डाइजेशन ये सब होता है, फिर ये पाइप से होते हुए ये हमारे एनएस से हमारे बॉडी से बाहर निकलता है, ठीक है? चलो आगे देखते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या बोले, the different parts of the alimentary canal have different structures and functions. अब देखो क्या बोल रहे हैं, जो एलिमेंट्री कैनल जो है, जो हमारे मुंह से स्टार्ट होके हमारे एनएस के यहाँ जाके ख़त्म होता है, मतलब जहाँ से हम पॉटी करते हैं वहाँ पे जाके ख़त्म होता है। तो क्या बोल रहे हैं, ये मुंह से लेके जो वहाँ तक जो पाइप जाती है, तो ये हमारे शरीर में जहाँ जहाँ से पास होता है वहाँ वहाँ इसका अलग काम होता है, एक ही काम नहीं होता है, ठीक है। आगे का these different parts are are called the digestive organs. और क्या बोले कि ये जो अलग अलग हिस्से रहते हैं हमारे एलिमेंट्री कैनल के, इसको हम डाइजेस्टिव ऑर्गन बोलते हैं, ठीक है। आगे क्या है, certain glands outside the alimentary canal assist the process of digestion. क्या बोल रहे हैं कि जो एलिमेंट्री कैनल के बाहर जो हमारे ग्लैंड रहते हैं, ठीक है, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग इसमें हेल्प करते हैं, जो डाइजेशन का प्रोसेस रहता है, जो खाने पचाने का, इसमें वो भी हेल्प करते हैं, ठीक है। सिर्फ ये अकेले नहीं करता है, उसको बाहरी जो हमारे ऑर्गन रहते हैं उसके साइड साइड में वो भी हेल्प करते हैं। तो देखो कौन कौन से ऑर्गन ऑर्गन है वो सबके बारे में पढ़ेंगे। क्या है डाइजेस्टिव ऑर्गन, तो क्या है देखते हैं। The process of digestion begins as soon as food is taken into the mouth. क्या बोल रहे हैं देखो कि जो खाने पचाने, डाइजेशन मतलब पचाना, मतलब जो खाने पचाने का प्रोसेस होता है वो वो कब से शुरू होता है, जैसे ही खाना हमारे मुंह के अंदर जाता है वैसे ही शुरू हो जाता है खाने को पचाने का प्रोसेस। क्या है देखो, the teeth, tongue and saliva all help to convert food into into a soft moist ball called bolus which is easy to swallow. अभी देखो यहाँ पे टीथ मतलब क्या होता है, दांत, टंग मतलब जबान, सलाइवा मतलब क्या होता है हमारा थूक। देखो, और सॉफ्ट मॉइस्ट बॉल मतलब क्या, आप बोल सकते हैं नरम गीला बॉल। सोलो मतलब क्या, घोटना। देखो क्या बोले कि जो हमारे दांत होते हैं, जो हमारी ज़बान होती है और जो हमारा थूक होता है, ये मदद करती है खाने को एक, एक गीला, एक गीला सॉफ्ट बॉल बनाने में, जो हमें स्वॉलो करने में, जो हमें, जो हमें निगलने में आसानी होती है, ठीक है। आगे क्या देखो, the the bolus passes through the oesophagus into the stomach. देखो बोलस मतलब क्या, जो गीला सॉफ्ट बॉल रहता है वो, क्या बोला, ये जो है हमारे इसोफेगस से पास होते हुए हमारे स्टमक, हमारे पेट में जाता है। इसोफेगस क्या होता है देखो, जो हमारी ये खाने की नली होती है उसको बोलते हैं। यहाँ पे देखो, ये देखो ये नली है ना, इसको इसोफेगस बोलते हैं। देखो यहाँ पे आप देख सकते हो इसोफेगस बोला है। तो हम खाना खाते हैं तो ये हमारी इस नली से होते हुए हमारे पेट के अंदर जाती है, ओके। अब ये आगे देखो, आगे आपको क्या दिया गया है यहाँ पे। अब आगे बोल रहे हैं the stomach is shaped like a bag. अब देखो क्या बोले कि जो हमारा स्टमक है, जो हमारा पेट है, वो एक बैग की तरह उसका आकार है। शेप मतलब आकार, मतलब उसका आकार एक बैग की तरह है। अभी देखो यहाँ पे हमारे पास डायग्राम है नहीं, तो हम क्या काम करते हैं, डायग्राम के रेफरेंस के लिए हम एक कोई डायग्राम ले लेते हैं।
तो यहाँ पे देखो, ठीक है? तो देखो हमें क्या बोले कि हमारा जो पेट है वो एक बैग की तरह होता है। देखो ये देख सकते हो आप, ये हमारा पेट है, ठीक है? यहाँ पे देखो यही है ना, ये एक बैग की तरह होता है, वही आपको बोला है, ओके? चलो भी आगे देखते हैं, आगे क्या है अभी आपको। दस हो गए द डाइजेस्टिव, इसको साइड में रख देते हैं, जब ज़रूरत पड़ेगी हम लेंगे। अब आगे क्या, the the digestive juices in the stomach bring about some digestive process. क्या बोल रहे हैं कि जो हमारा स्टमक जो पेट होता है उसके अंदर कुछ डाइजेस्टिव जूस होते हैं, जो क्या होता है, ये जो हमारा पेट के अंदर पचाने का जो प्रोसेस है खाने को, इसमें हेल्प करते हैं, ठीक है, इसको बढ़ावा देते हैं। आगे क्या है, at the same time some disease producing germs in the food are also destroyed. और क्या होता है, ये जो जूस है हमारे पेट के अंदर, ये क्या करता है, अगर खाने से कुछ बीमारी होने वाली है, डिजीज़ मतलब बीमारी होने वाली है, ये तो कुछ ऐसे जर्म्स या ऐसे कीटाणु हैं जो बीमारी फैलाते हैं, तो उसको क्या करता है, ये जूस जो है उसको भी ख़त्म कर देता है, ताकि हमारे पेट के अंदर कोई बीमारी ना हो, ठीक है, फूड इन्फेक्शन ये सब जो भी हो, या तो कुछ और बीमारी नहीं हो पाए। आगे क्या है, the food changes into the thin slurry in the stomach. अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं आपको, स्लरी, स्लरी मतलब क्या होता है, पतला मसाला आप बोल सकते हो, ठीक है, पतला सा कुछ गीला पदार्थ रहे तो क्या बोले, जो हमारा खाना रहता है वो पेट में जाकर क्या होता है, इसके बाद एक पतला गीला सा पदार्थ बन जाता है, ठीक है। अब आगे then it passes into the small intestine, और इसके बाद क्या होता है, ये जो हमारा स्लरी है ये हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, ठीक है, मतलब हमारी इंटेस्टाइन मतलब क्या, अतुड़ी आप बोल सकते हो। देखो ये हमारी है स्मॉल इंटेस्टाइन, ये छोटी छोटी देखो ये स्मॉल इंटेस्टाइन है, और ये ये जो बड़ी सी आपको दिख रही है ये ये है लार्ज इंटेस्टाइन। तो क्या बोले, जब वो स्लरी बन जाता है, जो हमारा खाना है वो गीला पदार्थ बन जाता है पानी जैसा, तो वो ये स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है देखते हैं। The small intestine of an adult is about seven metres long. क्या बोल रहे हैं कि अगर एक जो बड़ा इंसान रहता है, समझ लो uh, कोई बड़ा रहता है, बच्चे नहीं बड़े की बात हो रही है, कोई बड़ा रहता है, उसकी स्मॉल इंटेस्टाइन करीब करीब सात मीटर की होती है, ठीक है, मतलब खली से भी लंबी होती है, ठीक है, खली ग्रेट खली मालूम है ना, उससे भी लंबी हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन होती है। आपकी नहीं, आप तो छोटे हो, जो बड़े लोग होते हैं उनकी। आगे क्या, the digestive juices in the intestine bring about several digestive process. क्या बोल रहे हैं कि जो डाइजेस्टिव जूस होता है हमारे इंटेस्टाइन के अंदर, ये जो डाइजेस्टिव प्रोसेस, जो हमारे खाने पचने का जो काम रहता है, इसमें अलग अलग बदलाव लाता है, ठीक है, और भी ज़्यादा आगे बढ़ता है हमारे खाना पचने का process. The secretion of some glands also help the process of digestion. और क्या बोल रहे हैं कि जो और भी जो ग्लैंड रहते हैं, जो अंग जो हमारे बॉडी के अंदर है, ये भी कुछ पदार्थ निकालते हैं, कुछ जूस निकालते हैं, जिसकी वजह से डाइजेशन और भी ज़्यादा फास्ट होता है। As a result of all this digestive process certain substance are produced.
और क्या बोल रहे हैं कि ये सारे डाइजेस्टिव प्रोसेस मतलब जो खाना पचाने का प्रोसेस है, ये सब होने के कारण क्या होता है, इससे इससे एक नया सब्सटेंस बन जाता है, हमारे खाने का एक दूसरा रूप होता है। क्या होता है वो? These are useful to the body and can mix with the blood. और ये क्या होता है, ये जो सब्सटेंस बनता है ये हमारी बॉडी के लिए बहुत यूजफुल होता है, बहुत ही काम का रहता है, जो जाकर हमारे ब्लड, हमारे खून में जाकर मिक्स हो जाता है, ठीक है। In the small intestine they are absorbed into the blood. और क्या बोले, जब स्मॉल इंटेस्टाइन में ये प्रोसेस होता है, जो हमारा खाना दूसरा सब्सटेंस बनता है, तो वो जाकर ब्लड जो हमारा खून है उसमें एब्जॉर्ब हो जाता है, उसमें सोख लिया जाता है ब्लड के अंदर। और क्या, the remaining substances pass into the large intestine. और क्या बोल रहे हैं, ये काम होने के बाद जो हमारा बॉडी के काम का जो सब्सटेंस रहता है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होता है, खून द्वारा ले लिया जाता है। और जो बचा हुआ खाना रहता है, जो हमारे यूज़ का नहीं रहता है, वो ये लार्ज इंटेस्टाइन में चला जाता है, ठीक है, ये वाले में। ओके, आगे क्या होगा देखते हैं। ये सारा जो है ना इंटेस्टाइन, ये सब क्या एलिमेंट्री कैनल है सब, ठीक है, जहाँ से हमारा खाना अभी भी पास हो रहा है। ओके, आगे क्या बोल रहे हैं, the large intestine of an adult is about one and half metre long. अब देखो क्या बोल रहे हैं कि जो बड़ी हमारी अतड़ी रहती है, क्या बोलते हैं, अतड़ियाँ बोलते हैं ना उसको, हाँ, तो मतलब कि क्या बोले, एक बड़ा जो आदमी रहता है, जो आदमी या महिला कोई भी, उनकी लार्ज इंटेस्टाइन करीब करीब कितनी रहती है, एक और आधा मीटर, मतलब डेढ़ मीटर की रहती है, ठीक है। Here much of the water in the remaining substance is absorbed into the body and faeces और स्टूल्स आर फॉर्म्ड. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं आपको कि लार्ज इंटेस्टाइन में क्या होता है, जो अब इसमें जो खाना है जो रहता है हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में, इसमें जो भी पानी बचा रहता है वो क्या होता है, हमारे बॉडी द्वारा सोख लिया जाता है। हमारे बॉडी को पानी की जरूरत है ना, तो उसमें से वो पानी ले लेता है, और जो बाकी का बचा हुआ खाना रहता है वो फीसिस मतलब कि मल या बोल तो पॉटी, पॉटी में वो बदल जाता है, ठीक है। The faeces collect in the rectum for for some time. और क्या बोले, देखो जो फीसिस है ये जाकर जो हमारा, हमारी जो पॉटी है, तो वो जाकर रेक्टम में कुछ टाइम के लिए वहाँ पे स्टोर रहती है, वहाँ पे जमा रहती है। देखो आपको मैं बताता हूँ, अब समझ लो हमने जो खाना खाया वो हमारे लार्ज इंटेस्टाइन में गया, तो इसमें से जो भी पानी बचता है वो हमारे बॉडी द्वारा सोख लिया जाता है। उसके बाद वो पॉटी में बदलता है खाना, और वो आके यहाँ पे देखो ये है रेक्टम, यहाँ पे आके वो जमा हो जाता है। इसके बाद जब हम पॉटी करेंगे यहाँ से निकल जाएगा हमारे एनस से, ठीक है। तो देखो आगे क्या बोल रहे हैं, later they are expelled from the body through the anus. Expelled मतलब क्या, बाहर निकाला जाना, ठीक है। क्या बोले कि बाद में क्या होता है, लेटर मतलब बाद में, बाद में क्या होता है, ये जो पॉटी रहती है जो हमारे रेक्टम में स्टोर रहती है, ये हमारे बॉडी के बाहर निकाल दी जाती है एनस के थ्रू, ठीक है। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखो यहाँ पे डू यू नो, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं? डू you know मतलब क्या आप जानते हो, क्या देखते हैं? A sufficient quantity of water is necessary for the process of digestion to take place properly as well as for the food to keep moving through the alimentary canal. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, सफिशिएंट क्वांटिटी मतलब क्या, एक अच्छी मात्रा, ठीक है, प्रॉपरली मतलब अच्छे से, एलिमेंट्री कैनल मतलब आपको मालूम है जो हमारे मुंह से शुरू होता है हमारे एनएस में जाके ख़त्म होता है, वो होता है एलिमेंट्री कैनल। क्या बोल रहे हैं कि एक अच्छे मात्रा में पानी की ज़रूरत होती है हमारे शरीर, हमारे शरीर में डाइजेशन को, खाने को पचाने के लिए एक अच्छी मात्रा में पानी होना ज़रूरी होता है। और खाने को हमारा जो एलिमेंट्री कैनल जो पाइप है जिससे खाना गुजरता है, तो उसके लिए भी पानी की ज़रूरत पड़ती है ताकि वो अच्छे से नीचे तक जाए खाना, ठीक है। अब आगे देखो, इसीलिए देखो कभी-कभी सूखी चीज़ हम खाते हैं तो हमें अटकने लगती है क्योंकि पानी कम पड़ जाता है, ठीक है, जो हमारा थूक ये सब रहता है कम हो जाता है। अब आगे क्या है देखो, If one does not drink enough water, one becomes constipated, that is, one passes hard stools or does not pass it regularly. देखो क्या बोल रहे हैं कि इसीलिए अगर कोई इनफ वाटर मतलब कि काफ़ी पानी नहीं पीता है, ज़्यादा पानी नहीं पीता है, तो क्या होता है उसको कॉन्स्टिपेशन हो जाता है। मतलब कि क्या होता है, जो वो जब भी वो पॉटी करता है, जब भी वो टॉयलेट जाता है, तो क्या होता है उसका जो पॉटी रहती है वो बहुत कड़क निकलती है, जिससे उसको बहुत मुश्किल होता है, दर्द होता है, ठीक है। तो इसके लिए पानी अच्छे से पीना चाहिए ताकि आपको टॉयलेट में कुछ परेशानी नहीं हो। ओके, आई होप आप समझ गए होंगे। चलो आगे बढ़ते हैं। None of the other task in the body can go, can go on without water. देखो क्या बोले कि हमारे शरीर के अंदर कोई और टास्क मतलब काम बिना पानी के नहीं हो सकता है। The water is absorbed during digestion is the water that is use for all other processes in the body. क्या बोल रहे हैं कि जो पानी हमारे बॉडी के अंदर एब्जॉर्ब होता है डाइजेशन के द्वारा, जब लार्ज इंटेस्टाइन में हमारा खाना जाता है वहाँ से पानी एब्जॉर्ब होता है, तो क्या बोल रहे हैं ये पानी हमारे बॉडी के दूसरे कामों में यूज होता है। That is why it is important to drink adequate quantities of water. Adequate मतलब क्या, अच्छा खासा, अच्छी खासी मात्रा में। क्या बोल रहे हैं कि इसके लिए ये ज़रूरी है कि हम अच्छी खासा मतलब अच्छी खासी मात्रा में पानी पिए, अपने शरीर के अंदर पानी ले। ओके, चलो अभी आगे देखते हैं। अब देखो क्या बोल रहे हैं, the upper end of the both oesophagus and wind pipe open in the throat next to each other. अब देखो आपको एक बात ध्यान देनी है, क्या बोल रहे हैं कि हमारे जो दो पाइप हैं वो आकर ऊपर खुलती हैं। कौन सी पाइप है, एक तो इसोफेगस की है जो हमारे खाने की पाइप है जिससे खाना हमारे शरीर के अंदर जाता है, और दूसरी पाइप है विंड पाइप जिससे हम सांस लेते हैं, जो जो हवा जो हमारे शरीर के अंदर जाती है। आपको पता था क्या, दो पाइप होती है अलग अलग, एक से हमारी जो हवा है शरीर के अंदर जाती है वो अलग पाइप होती है, और एक पाइप से हमारे अंदर क्या जाती है, जो हम खाना खाते हैं वो पाइप से खाना खाए अंदर जाता है, ठीक है। अब क्या बोल रहे हैं, When food is swallowed the wind pipe remains closed. अब क्या बोले हैं, जब हम खाने को निगलते हैं, स्वॉलो करना मतलब निगलना, तो क्या होता है, जो विंड पाइप है, जो हवे की पाइप है, वो बंद रहती है, ठीक है, वो बंद हो जाती है। But when we eat in a hurry the food may enter the wind pipe and cause us to choke on it. देखो क्या बोल रहे हैं, हरी मतलब क्या, जल्दी जल्दी में, विंड पाइप मतलब क्या, सांस की नली, चोक मतलब क्या आप बोल सकते हो, चोक मतलब दम घुटना आप बोल सकते हो, आ, मतलब कि कुछ अटक जाना, ठीक है, गर्दन ये सब में, हमारे गले में। तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि लेकिन जब हम जल्दी जल्दी खाते हैं तो क्या होता है, जो हमारा खाना रहता है ना, वो फूड पाइप से की बजाय कहाँ विंड पाइप में चला जाता है। तो क्या होता है, हमारा तब दम घुटने लगता है। That is the reason why we must not eat in hurry. क्या बोले, यही वजह है कि हमें जल्दी जल्दी खाना नहीं खाना चाहिए। We must also avoid speaking and eating at the same time. और क्या बोल रहे हैं, इसलिए हमें ये अवॉइड करना चाहिए, इससे बचना चाहिए कि हम खाते समय बात करें, हमें खाते समय बात नहीं करना चाहिए। इससे क्या होगा, हमारा खाना विंड पाइप में चला जाता है और क्या होता है, वहाँ पे जाके अटक जाता है, हमारा दम घुटने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा, यहाँ पे हम पार्ट वन ख़त्म करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो चुका है, अगर आगे पढ़ाऊंगा तो और भी लंबा हो जाएगा, आप बोर होगे, तो हम बाकी का पार्ट टू में करेंगे, ओके। तो इसका लिंक जो है कमेंट सेक्शन, अगर वहाँ नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो प्लेलिस्ट दी है ना, उस पर आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे पार्ट वन रहेगा और पार्ट टू दोनों मिल जाएगा, तो वहाँ से आप देख सकते हो, ओके। तो मिलते हैं अभी अगले वीडियो में। ये वीडियो जो मैंने आपको कराया अच्छे से पढ़ लो और रिवाइज कर लो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.